जब से कल परसों से यात्रा आ रही थी तभी से लग रहा था कि कुछ ना कुछ ऐसा होगा, यात्रा की सफलता नहीं हो और इस तरह के मुकदमे करा कर जो सरकार डराने का काम कर रही है उसे डरने वाले नहीं हैं हम लोग। हमारे को कितने भी निशाने पे ले ले, हमारा निशाना एक ही रहेगा, सचिन पायलट। ऐसे कितने भी निशाने आ जाए, हमारा निशाना चूकने वाला नहीं है। पायलट साहब के साथ थे, रहेंगे और आगे भी रहेंगे और जिधर भी जाएंगे, जैसे भी जाएंगे, उनके साथ में कंधे से कंधे मिलाकर उनके साथ में चलेंगे। ऐसी चीज़ें आती रहती हैं, जाती रहती हैं, ऐसे दस मुकदमे भी लग जाएंगे तो भी पायलट साहब को छोड़ने वाले नहीं हैं। कि अच्छी चीज़ तो लाओ यार, कुछ तो मजबूत लाओ। इतने सालों काम किया अशोक गहलोत जी से, कम से कम उनसे तो मेरे को ऐसी उम्मीद नहीं है कि ऐसे काम वो करवा सकते हैं। अशोक गहलोत जी बहुत सरल सुबह व्यक्ति थे, गांधीवादी थे, सब कुछ थे, सारी चीज़ें थी, लेकिन क्या तो हो सकता है परिस्थिति ने उनको बदल दिया हो। और जो व्यक्ति खुद के स्टाइल से, मैं आज पायलट बनने की कोशिश करूं, उनके स्टाइल पे चलने की कोशिश करूं, तो सब मैं, मैं सफल नहीं होऊंगा। जो उनकी जो इमेज थी, गांधीवादी इमेज थी, वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी।
करप्शन को लेकर सचिन पायलट अपनी ही सरकार को घेर रहे हैं और इसी बीच उन्हीं के ही गुट के विधायक चाकसू से आने वाले वेद प्रकाश सोलंकी के खिलाफ एफआईआर हो जाती है। एक महिला ने विधायक पर जमीन हड़पने का आरोप लगाया है। इसको लेकर हमारे साथ खुद चाकसू विधायक वेद प्रकाश सोलंकी जी मौजूद है। सर, क्या कुछ प्रकरण है, महिला ने आप पर आरोप जड़े हैं?
देखिए, जब से कल परसों से यात्रा आ रही थी तभी से लग रहा था कि कुछ ना कुछ ऐसा होगा, यात्रा की सफलता नहीं हो और इस तरह के मुकदमे करा कर जो सरकार डराने का काम कर रही है उसे डरने वाले नहीं हैं हम लोग। बिना किसी जांच के, बिना किसी उसके एफआईआर दर्ज हो जाती है और कौन लोग दर्ज कराने वाले हैं उनके फ़ोन आज बंद आ रहे हैं। रजिस्ट्री कराई है मैंने, मेरे नाम से रजिस्ट्री कराई है, मैंने ज़मीन खरीदी है, पुश्तैनी पैसा मेरे फादर का पैसा है, एक नंबर का पैसा है, अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है, चेक उस महिला ने लगाई नहीं है। और महिला जो कह रही है कि नितेश जी को मैंने बेच दी, नितेश ही तो बेचने वाला है ज़मीन, वो नितेश अग्रवाल ने ही मुझे ज़मीन बेची है, नितेश अग्रवाल ही उस महिला को लेके आया, उस महिला के नाम से जो ज़मीन है वो नितेश अग्रवाल की है और वो महिला कह रही है मैंने उनको बेची है। तो ये कहीं ना कहीं साजिश है कि इस साजिश के तहत ये काम किए जा रहे हैं। मैं कहना चाहूँगा कि जितनी जो एजेंसी है, बड़ी सी बड़ी एजेंसी, उनसे जांच कराई जाए और दूध का दूध पानी का पानी किया जाए। इसमें सिर्फ बदनामी हो सकती है, ये लोग बदनामी करवा सकते हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं। अभी आपको सारी चीज़ बताई, उन्होंने कहा कि भाई मेरे से धोखे से करा ली, बुला के करा ली, ये एग्रीमेंट है तीन महीने पहले का, ये उसके साइन है, अंगूठा है, सब चीज़ें उसकी हैं, खुद की हैं, उसके फोटोग्राफ्स मैं आपको बता देता हूँ, परिवार के साथ आई है, उसके पति के साथ आई है, वो नितेश अग्रवाल खुद है, खुद के साइन है।
तो ये चीज़ें कहाँ से हो गई अब, किसने कराई है, कौन है इसके पीछे, इसके जांच का विषय है। जांच का विषय ये नहीं है कि जमीन हड़पी है, जमीन का तो पैसा दिया है वो दे दिया, और जो चेक का पैसा हुआ तीस लाख रुपए का उनका पड़ा हुआ है, वो जब चाहेंगे जब लगा लेंगे। अब अकाउंट उनका नहीं खुला, जो एफ I R में लिखा है उसने महिला ने कि मैंने अकाउंट नहीं खुलवाया या मेरा अकाउंट नहीं है, तो नहीं है तो मेरी गलती तो है नहीं, अकाउंट खुलवाएंगी अपना पैसा विड्रॉ करा लेंगी। लेकिन इस तरह की स्थिति हो रही है, ये सब सोचनीय विषय है कि जो मैंने मुकदमे चार साल पहले कराए थे प्रतापनगर थाने में, उसका निस्तारण तो आज तक नहीं हुआ, जिसके लिए मैं मुख्यमंत्री जी से मिल चुका, कमिश्नर से भी मिल चुका, एसपी से मिल चुका, और जो हमारे शंकर दत्त जी थे जो मुख्यमंत्री कार्यालय में देखते थे इस काम को, उनसे भी दस बार मिल चुका। उसके बाद उस प्रकरण में तो आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, दो बार एफ I R लग गई, दो बार खुल गई। तो मतलब ये क्या चला के कोई चीज़ें हो रही हैं या सचिन पायलट जी को उनके समर्थकों को बदनाम करने की साजिश है, ये भी जांच का बहुत बड़ा पहलू है।
एफआईआर में जिक्र किया गया है कि कौशल्या देवी आपके बंगले पर आई नहीं थी, बल्कि वो चाकसू गई हुई थी, जहां पर उनको तहसीलदार, तहसील कार्यालय में बुलाया गया। उसके बाद उसके पति को और कुछ लोग कौशल्या देवी को आपके बंगले पर लेके आए थे और यहाँ पर ज़बरदस्ती षड्यंत्रपूर्वक आरोप लगाया कि जन-, जमीन हड़पी गई, जो जिसकी कीमत अड़तीस लाख रुपए बताई जा रही है।
देखिए मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर वो पूरा परिवार साथ आया है और वो जब नितेश अग्रवाल यहाँ पहले बैठा हुआ है,
कब का मामला, कब आया था ये?
ये करीबन डेढ़ महीना हो गया कम से कम। डेढ़ से दो महीना।
एफआईआर में इतना वक्त क्यों लगा फिर?
नहीं, कोई एफआईआर नाम की चीज होनी नहीं चाहिए थी। एफआईआर, एफआईआर किस बात की एफआईआर होनी चाहिए थी? जिस जमीन की, जिस जमीन की रजिस्ट्री हो चुकी है, नामांतरण खुल चुका है, सब कुछ गया, अगर किसी को पेमेंट नहीं मिला, अगर बिना पैसे रजिस्ट्री करा ली तो सबसे पहले उसको कैंसिल करानी चाहिए थी, उसको तहसील कार्यालय जाना चाहिए था।
नहीं, यही तो बात है कि यदि हो भी गई, यदि हो भी गई रजिस्ट्री तो इतना वक्त क्यों लगा एफआईआर में? क्योंकि ये पायलट
मैं ये कह रहा हूं, ये महिला से पूछने का वक्त है कि भाई तुम इतने दिन कहाँ थे। उस नितेश अग्रवाल को ढूंढने का समय है कि नितेश अग्रवाल का मोबाइल बंद कैसे आ रहा है, कि जब से दो दिन से उनका फोन बंद आ रहा है, अभी हमने जब ट्राई की तभी भी फोन बंद आ रहा है, तो इसने कहीं ना कहीं साजिश की बू आ रही है मुझे तो।
कौन कौन?
अभी कौन लोग हैं इसका समय आने में पता लग जाएगा। ये चीज़ चलने वाली तो है नहीं। जब खुद के सिग्नेचर हैं, खुद के अंगूठे हैं, सब कुछ खुद के हैं, और एक बार नहीं आई है। जबरदस्ती व्यक्ति को कभी भी कोई एक बार ला सकता है। मेरे यहाँ कैमरे लगे हुए हैं, यहाँ बच्चा बैठे हैं, लड्डू खा रहे हैं, सब कुछ बैठे हैं, तीन बार आए हैं, चार बार आए हैं, बाहर बैठे हुए हैं, तहसीलदार जी आए हैं, रजिस्ट्री करिए, सब कुछ करिए, पेमेंट ले गए हैं। और ये जो नितेश जी के लिए कह रही हैं उनको किया है, ये नितेश जी की साइन है।
आप जिक्र कर रहे हैं कि नितेश अग्रवाल भी यहाँ पर मौजूद थे और उसके कुछ ही घंटों बाद एफआईआर,
बिल्कुल। नहीं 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 नहीं, कुछ घंटों बाद नहीं, ये तो पुरानी बात है। ये उनतीस एक को पेमेंट लेके गया नीतीश, ये ये रहा, जिसके लिए महिला कह रही है मैंने उसको ज़मीन बेच दी, वही ले जाने वाला है, वही बेचने वाला, सब कुछ करने वाला वही है व्यक्ति।
मतलब पायलट गुट को निशाने पर लिया जा रहा है, जो उनके जितने भी करीबी विधायक है उनको एक एक करके,
देखिए हमारे को कितने भी निशाने पे ले ले, हमारा निशाना एक रहेगा, सचिन पायलट। ऐसे कितने भी निशाने आ जाए, हमारा निशाना चूकने वाला नहीं है। पायलट साहब के साथ थे, रहेंगे और आगे भी रहेंगे, और जिधर भी जाएंगे, जैसे भी जाएंगे, उनके साथ में कंधे से कंधे मिलाकर उनके साथ में चलेंगे। ऐसी चीज़ें आती रहती हैं, जाती रहती हैं, ऐसे दस मुकदमे भी लग जाएंगे तो भी पायलट साहब को छोड़ने वाले नहीं है।
मतलब कहीं ना कहीं डगमगाने की साजिश की जा रही है कि कैसे भी करके वेद प्रकाश सोलंकी जो कि स्तंभ कहा जाता है पायलट गुट के राइट हैंड,
अरे तो मेरी बात सुनिए, मैं क्या कह रहा हूँ, कहने का मेरा यही मकसद है कि अच्छी चीज़ तो लाओ यार, कुछ तो मजबूत लाओ। इतने सालों काम किया अशोक गहलोत जी से, कम से कम उनसे तो मेरे को ऐसी उम्मीद नहीं है कि ऐसे काम वो करवा सकते हैं, मुझे तो नहीं है। अगर कोई प्रकरण भी बनाना है तो मजबूत बनाओ, कागजों में बनाओ, तथ्यों पे बनवाओ। ये सिर्फ बदनाम करवा सकते हो, अखबार में छपवा सकते हो, झूठे मुकदमे लगवा सकते हो, आज तो ये मुकदमा लगाया, कल दूसरे मुकदमे लगवा सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला नहीं है। लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि ये अग्रवाल कौन है, महिला कौन है, कब जमीन बेची हुई है। तो सबसे पहले कहते हैं कि भाई अगर आपने रजिस्ट्री अगर गलत हो गई है तो रजिस्ट्री कैंसिल कराओ, पैसा नहीं मिला तो सीधे एफआईआर हो रही है। तो कहीं ना कहीं से ये चीज़ें आ रही है ना अब सामने।
मतलब किसी के इशारे के बिना तो एफआईआर मुमकिन नहीं थी।
हमारी एफआईआर दर्ज नहीं होती, हमारे कार्यकर्ता की एफआईआर दर्ज नहीं हो रही। मैं चार एफआईआर आपको बता दूं कि दर्ज नहीं हो रही, आज तक पेंडिंग पड़ी हुई है।
हम्म, आप पिछली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया भी था आपने,
फिर तो ये चीज़ें तो जब ऐसी एफआईआर हो रही हैं तो बिना किसी के संरक्षण के हो नहीं सकती, बिना किसी से पूछ के हो नहीं सकती।
आपने इशारा, आपने नाम लेकर कह भी दिया है।
देखिए मैं नाम लेके कहला लो, बिना नाम लेके कहला लो, लेकिन मैंने कहना चाहता हूं कि जो स्थिति जो पहले थी वो स्थितियां अब नहीं है। अशोक गहलोत जी बहुत सरल सुबह व्यक्ति थे, गांधीवादी थे, सब कुछ थे, सारी चीज़ें थी, लेकिन क्या तो हो सकता है परिस्थिति ने उनको बदल दिया हो, या समय का ऐसा चक्र चल गया हो कि जिससे उनका जो उनकी जो कहते थे ना, उनकी एक तरह से उनकी नेचर मान लो, स्टाइल मान लो, उनकी जादूगरी मान लो, कुछ भी मान लो, लेकिन ये नहीं थी जो अभी हो रही है। ये चीज़ें कभी नहीं थी।
और जो व्यक्ति खुद की स्टाइल से मैं आज पायलट बनने की कोशिश करूं, उनके स्टाइल पे चलने की कोशिश करूं, तो सब मैं, मैं सफल नहीं होऊंगा। जो उनकी जो इमेज थी, गांधीवादी इमेज थी, वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, लोग पसंद करते थे। लेकिन जो इन सालों में हुआ है, दो तीन साल के अंदर जो बदलाव हुआ है, उसको राजस्थान की जनता ने कितना पसंद किया कितना नहीं किया समय बताएगा। लेकिन वो पहले वाली छवि उनकी बहुत अच्छी थी।
हर बात की जाती है कि जब भी आला कमान का कोई प्रभारी या सह प्रभारी और यहाँ पर आता है तो बात रखी जाती है, विधायकों के जो समस्या है वो रखी जाती है। आप भी इस बात को रखेंगे एक बार और?
नहीं, आप, मैं तो पहले बातों को रख चुका, मैंने अभी आपको बताया तो था सारी चीज़ें कि हम उनके पास रख के आए थे, सारी बातें रख के आए थे, मुख्यमंत्री जी के सामने रख के आए थे।
पहले भी कई बातों को रख चुके हैं।
जबकि मुख्यमंत्री जी ने मेरे से खुद ने कहा कि भाई आप लोग को एकदम चल जाए, अकेले मिलना है, तो मैंने कहा अकेले में नहीं मिलना, जो भी बात कहनी है आपके सामने कहेंगे, सच्चाई कहेंगे। पीछे से बात वो करते हैं जो चुगली करते हैं, जो गलत बात बोल सकते हैं। अगर सच्चाई होती है तो आदमी को सामने बोलना चाहिए, जिसे पता लगे कि सच कह रहा है झूठ कह रहा है। तो जो बातें हमने कही वो सच्चाई कही और हमारी बात को एग्री किया उस समय, लेकिन जो बातें कही उनका निस्तारण नहीं हुआ। हमने चाहे एस सी एस टी की बातें कही हो, चाहे एस सी एस टी के जो महा हमारा महाकुंभ हुआ था उनके लोगों को अभी तक नहीं बुलाया गया, उसकी बातें कही हो, ये प्रभारी जी के सामने हुई। चाहे अधिकारी कर्मचारी लगाने की बात थी, उनकी लिस्ट भी पूरी पकड़ाई गई, तो उसके बाद भी निस्तारण नहीं हुआ। प्रभारी जी के सामने होते हुए उसका निस्तारण नहीं हुआ, तो अपनी बात को, अपनी व्यथा को हम कहाँ बताएंगे उसके बाद में? एक बार दोबारा से मिलेंगे तो जरूर बताएंगे।
तभी पायलट साहब कहते हैं कि वेद जी थोड़े भावुक है।
नहीं, पायलट साहब कह रहे हैं भावुक नहीं है। देखो हमने काम किया है, कोई उठ के तो आगे नहीं गए कि किसी को टिकट दे दिया हो, दो साल पहले आके चले गए हों। हमने सालों इस कांग्रेस को दिए हैं। व्यक्ति आता है अट्ठारह के बाद आता है, बीस के बाद आता है। मैं पंद्रह साल से कांग्रेस का काम कर रहा हूँ, जब पंद्रह साल का था, यानी मेरी सैंतालीस साल उम्र हो गई, तो मेरी अगर पता लग कांग्रेस में कितना काम किया है। जितने रुपए का आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं उतने के तो झंडे पोस्टर बनवा चुका मैं। इसलिए मैंने कहा था कि मैंने मुख्यमंत्री जी की मैं हिसाब दे सकता हूँ, हम आ सकते हैं, बात कर सकते हैं, हम हमसे बता दीजिए, हमसे पूछ लीजिए, हम बता देंगे सब चीज़ें।
आपने हिसाब लेना। यदि पार्टी में इस तरह की साजिश होने लगी तो फिर कैसे कांग्रेस का भविष्य आगे में राजस्थान में फिर तो? बहुत
देखिए अब ये तो वो जाने, लेकिन मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि ऐसी छोटी छोटी जो घटनाएं होंगी उससे पार्टी ही कमज़ोर होंगी। बिना सोचे समझे अखबार में आप निकलवा रहे हो, बिना सोचे समझे एफआईआर दर्ज करवा रहे हो, सच्चाई का पता नहीं लगवा रहे हो, तो इससे क्या कांग्रेस मजबूत होगी? पहले जांच करवा लेते, आप बुलवा तो लेते, सामने बुलवा लेते, अब बुलवा लो मेरे सामने, किसी की जमीन अपनी तो पता लग जाएगा दो मिनट में ही।
जो छप गया वो वापस नहीं हो सकता, जो टीवी में चल गया वो वापस नहीं आ सकता। इसके लिए गहनता से जाना पड़ेगा। आपसे भी मांग करता हूं कि आपके चैनल ने हमेशा तथ्यों पे काम किया है, नीचे तक गए हैं, तथ्यों के ऊपर गए हैं और खोज के लेके आए हैं, क्योंकि इन लोगों ने तो आरोप बहुत सारे लगाए थे। मुझे ध्यान है उस समय कि आज तक चैनल को धन्यवाद देना चाहता हूं मैं कि जब इन लोगों ने जिला प्रमुख का आरोप लगाया था कि वे सोलंकी बीजेपी कार्यकर्ताओं में चढ़े हुए हैं, तो उस समय आज तक ही लेके आया था चैनल कि ये मेरा कांग्रेस का चेयरमैन है, ये मेरा मंडी का चेयरमैन है, जिस पे सोलंकी जी चढ़े हुए हैं, ये कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं। नहीं तो उन लोगों ने उस समय बदनाम कर दिया था। तो इसलिए तथ्यों पे आप लोग जाएंगे, अच्छाई से इसका विश्लेषण करेंगे और जो जिन लोगों ने आरोप लगाया है उनसे बात करेंगे तो आपको सच्चाई सारी अपना पता लग जाएगी।
बिल्कुल, ये थे वेद प्रकाश जी जिन्होंने कहीं ना कहीं खुद की बदनामी करने का आरोप लगाया और इनका सीधा इशारा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की तरफ था। ये कह रहे हैं कि वो पायलट गुट से आते हैं और कहीं ना कहीं एक एक करके चुन चुन कर पायलट गुट के विधायकों को इसी तरीके से छोटे-छोटे मुकदमों के जरिए फंसाने का आरोप जैसा कि वेद प्रकाश सोलंकी ने लगाया। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कांग्रेस में इस तरह की खलबली, राजस्थान में चुनाव की एक तरह से कहें कि तारीख है वो दिनों दिन नज़दीक आती जा रही है, छः महीने बाद चुनाव है, लेकिन फिर भी कांग्रेस में इस तरह की गुटबाजी और पायलट लगातार अपनी ही सरकार को घेर रहे हैं और दूसरी ओर गहलोत गुट की ओर से कहीं ना कहीं जैसा कि इनका आरोप था कि गहलोत गुट की ओर से इनको साजिश के तौर पर ऐसे फर्जी मुकदमों में फंसाया जा रहा है। अब तो ये देखना होगा किस तरह से पूरे मामले का पटाक्षेप होगा और किस तरह से असली हकीकतें वो कब तक सामने आ पाती है। कैमरा सहयोगी मनोज के साथ विशाल शर्मा, Jaipur, rajasthan Tak.